So hello guys, welcome back to this video. कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। तो देखो, आप सभी के जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट थे CUET UG वाले स्टूडेंट के लिए, वो 28 या फिर 29 तारीख के आसपास से आना चालू हो गए थे, लेकिन अभी तक आप सभी के यानी कि BA, BSc math, BSc biology and और भी जितने आईपीएस कोर्स हैं, कुछ कोर्स के नहीं आए हैं एंड कॉमर्स के भी, जैसे कि बीबीए, अभी इन सब की कट ऑफ नहीं आई है। तो देखो, डिस्कस कर लेंगे आज के इस वीडियो में कि कट ऑफ कब तक आएगी। देखो, पहले लग रहा था कि आपके कट ऑफ साथ में ही आ जाएंगे, हो सकता है काउंसलिंग एक दो दिन डिले चले, लेकिन अब ऐसा नहीं है। फाइनली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कट ऑफ कब आने वाली है एंड उतने ही टाइम पर आप सभी के कट ऑफ आएगी, ये फाइनल है, ठीक है। तो वीडियो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, सभी लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को दे रहा हूं। Telegram group भी ज्वाइन करिए, वहां पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं, तो आप आपस में ही उनसे अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। तो देखो, बात कर लेते हैं आप सभी के BA, BSc math, BSc biology and BBA की कट ऑफ कब तक आएगी। तो देखो, आप सभी के जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट थी उसकी जो अंतिम चरण है वो कंप्लीट हो चुकी है, मतलब कि आज उसकी जितनी भी काउंसलिंग थे कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि तीन दिन के आप सभी के टाइम दिए थे फीस पेमेंट के लिए, तो आज तीन दिन आप सभी के कंप्लीट हो चुके हैं। आज एक तारीख है, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि यूपीपी का एग्जाम था तो उसके वजह से भी कुछ डिले चल रहा था, क्योंकि यूपीपी के एग्जाम में allahabad university में सेंटर भी बनता है एंड जितने भी वैसे आधिकारिक होते हैं या और कुछ, तो बिजी रहते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। तो इसलिए बहुत सारे कट ऑफ्स रोक दिए जाते हैं एंड फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी रोक दिए जाते हैं। तो आज यानी कि एक तारीख को शाम तक आप सभी के कट ऑफ आने के पूरे चांस है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो आप सभी के फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग है उसकी जो डेट है वो छः बजे तक है, तो मतलब छः बजे तक आप सभी फीस पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो छः बजे के बाद आप सभी के कोई फीस पेमेंट नहीं है, जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट थी। तो आज उसकी जब अंतिम चरण कंप्लीट हो जाएगी तो आप सभी के इसके यानी कि BA, BSc math, BSc biology के कट ऑफ रिलीज किए जाएंगे। तो आप सभी के जो कट ऑफ हैं वो छः से सात बजे के आसपास आने के पूरे चांस है। एंड एक और चीज़ बता देता हूँ, अगर आज मान लीजिए कट ऑफ नहीं आया, कुछ प्रॉब्लम हो गया साइड में, क्योंकि कई बार क्या होता है allahabad university की नोटिस पहले ही से ही तैयार रहती है, उनके साइड में ही कुछ एरर आ जाता है तो वो अपडेट नहीं होता है। तो कल तो आप सभी के कट ऑफ डेफिनेटली आ ही जाएंगे। हो सकता है आज ब्रेक लें, क्योंकि आज आप सभी के अंतिम चरण है तो छः बजे तक ये कंप्लीट होंगे, तो कल आप सभी के फिर कंफर्म कट ऑफ आ जाएंगे। तो आज अगर आप सभी के कट ऑफ आएंगे तो छः से सात बजे के आसपास आ जाएंगे शाम को। अगर आज कट ऑफ नहीं आते हैं तो कल आप सभी के बारह से एक बजे दोपहर में कट ऑफ आ जाएंगे, ये फाइनल है, ठीक है। तो अगर आपको हॉस्टल के बारे में जानकारी चाहिए कि हॉस्टल कैसे मिलता है, क्या कुछ है, सारा डिटेल मैंने आप, आप सभी के लिए एक वीडियो बना दिया है, सभी लोग जाकर हॉस्टल वाली वीडियो देख लीजिए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कितना रिजर्वेशन है, फीस कितनी लगती है, मेस चार्ज क्या है, फैसिलिटी क्या है, सब कुछ, तो वो जाकर देख लीजिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।